Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और पर्टिकुलर न्यूज़ को बताते हैं ये क्वेश्चन कैसे प्रीलिम्स में पूछा जाएगा और कैसे मेंस में पूछा जाएगा। Daily Monday to Friday answer writing भी की जाती है। सबसे पहले ओवरऑल सेक्शन कर लेते हैं, पूरे न्यूज़पेपर का पूरी न्यूज़ डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तालिबान इंपोज करने वाले हैं और अफगानिस्तान पूरा गवर्न करेंगे शरिया लॉ के अकॉर्डिंग। शरिया लॉ क्या होता है इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। आईएमडी से रिलेटेड न्यूज़ है, इस, ये क्या होता है, ओबीसी की सब कैटेगराइजेशन क्या होती है और कौन-कौन से कमीशन आए थे, ये UPSC प्रीलिम्स के लिए पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद हैं कुछ एडिटोरियल्स कि अफगानिस्तान में कैसे सॉल्यूशन निकलेगा, हम जो एक्सपोर्ट करते हैं उसमें रेमिशन टैक्सेस क्या मिलेंगे, दोबारा इसको डिस्कस करेंगे। डेटा कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होना चाहिए, एडिटोरियल उस पर आया है। चाइना अपना न्यूक्लियर जो स्टेक है वो बढ़ा रहा है, सिप्री ये रिपोर्ट देती है, सिप्री क्या होती है उसको भी डिस्कस करेंगे। कॉलेजियम सिस्टम ने बोला है कि सुप्रीम कोर्ट की आज जजेस की रिकमेंडेशन है, तो जजेज कैसे अपॉइंट होते हैं, कैसे उनको ट्रांसफ़र किया जाता है, वो collegium system. Then NHRC discuss करेंगे, रेफ्यूजी लेना चाहिए या नहीं ये डिस्कस करेंगे। इंडिया और वियतनाम साउथ चाइना सी में मिलिट्री एक्सरसाइज कर रही है, नेवी नेवल एक्सरसाइज कर रही है। ऑयल पाम फार्मिंग क्या होती है और भारत अभी क्यों इसके लिए एक स्कीम लेके आ रहा है, अफगानिस्तान में आगे क्या होगा, रेटिंग एजेंसी आईसीआरए क्या होती है, इसको डिस्कस कर लेंगे। But without moving further Telegram application download करनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। नाउ देखिए डेली के बेसिस पे यहाँ पर क्या होता है, UPSC मेंस क्वेश्चन एक दिया जाता है, जैसे सेवनटीन्थ अगस्त कल है, एटीन्थ अफगानिस्तान से रिलेटेड था, तो सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन की सभी जो पेड आंसर राइटिंग थी हमने यहाँ पर शेयर कर दी है, चाहे आप अंग्रेजी माध्यम के हो या हिंदी माध्यम के हो, हमने यहाँ पर कैसे मैप बनाना चाहिए, कैसे ये आपको फ्री में यहाँ पर मिल जाएगा। अगर चाहते हैं आप भी अपनी तैयारी करना pr publication के साथ UPSC की जर्नी को सक्सेस बनाना, तो yearly plan ले सकते हैं। एक साल का डेली करंट नोट्स मिलेंगे, डेली आंसर राइटिंग जो अभी हमने शेयर की, दूसरे की आंसर राइटिंग भी आप चेक कर सकते हैं, सिक्स टू ट्वेल्थ नोट्स और फ़ोन गाइडेंस आपको मिलती है। अगर आप चाहते हैं तीनों प्लान एक साथ लेना, yearly plan, टेस्ट सीरीज और UPSC CSAT nine ninety nine rupees आप अवेल कर पाएंगे। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay, फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। नाउ स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़ डिस्कशन। तालिबान ने बोला है सिर्फ शरिया लॉ इम्पोज होगा अफगानिस्तान में, और अफगानिस्तान का जो पूरा गवर्नमेंट है वो गवर्न होगी काउंसिल के जरिए। काउंसिल के जरिए यानी कि पाँच छः मेंबर का एक ग्रुप होगा जो अफगानिस्तान में गवर्नेंस चलाएगा। अब पाँच छः मेंबर ये वो होंगे, ये डेमोक्रेटिक इलेक्टेड नहीं होंगे, राइट। ये ऑलरेडी जो तालिबान के मेंबर्स हैं, जो को फाउंडर हैं, वही होंगे। Hibatullah would likely remain in overall charge. Taliban would also reach out to former pilot and soldiers. अब जो पुराने सोल्जर्स हैं उन तक भी रीच आउट कर रहा है ताकि सिमिलर सिचुएशन वो क्रिएट कर सकें, बट डेमोक्रेटिव इलेक्टेड मेंबर नहीं होंगे, यानी कि डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश नहीं होंगी, ऐसा साफ साफ बोला है तालिबान ने, राइट। देखिए डायरेक्टली यहाँ पर बोला गया है democracy would not be a democracy, Afghanistan would not be a democracy. We will not discuss what type of political system we should apply in Afghanistan because it is clear. यहाँ पर हम सिर्फ शरिया लॉ इम्पोज करेंगे और जो पूरा देश चलाया जाएगा वो काउंसिल के द्वारा चलाया जाएगा। काउंसिल मैंने बोला 10 से लेके 12 मेंबर का एक ग्रुप होगा जो डेमोक्रेटिवली इलेक्टेड नहीं होगा, ये चीज़ याद रखना। डेमोक्रेसी नहीं इस्टेब्लिश होगी, सिर्फ जो ऑलरेडी तालिबान के लीडर हैं वही होंगे, वही चलाएंगे पूरे अफगानिस्तान को। बट मेजर क्वेश्चन यहाँ पर क्या आता है, वीमेंस से रिलेटेड फ्रीडम दी जाएगी या नहीं, कोई चोरी करता है तो उसके लिए क्या पनिशमेंट होगी, राइट। ये सब जैसे यहाँ पर है, अगर इंडिया के लॉ के बेसिस पर लीगली क्या लॉ है, चोरी हो गई तो आपको मे बी 600 का फाइन, एक दिन की सज़ा। बट वहाँ पर अफगानिस्तान में शरिया लॉ के अगेंस्ट चोरी के लिए अलग प्रोविज़न होंगे, हार्श पेनाल्टी भी हो सकती है। जहाँ लीगल सिस्टम में मर्डर के लिए यहाँ पर लाइफ इम्प्रिजमेंट होता है, बट वहाँ पर अलग अलग शरिया लॉ के अकॉर्डिंग चलाया जाएगा पूरा देश। अब बात यहाँ पर यह आती है कि शरिया लॉ एक्चुअल में इसका प्रैक्टिकल मीन्स क्या है, इसको पूरा डिटेल में डिस्कस करते हैं। ये मेजरली आपसे मेंस में आएगा और दूसरा इंटरव्यू में पूछा जाएगा। प्रीलिम्स में शरिया लॉ के बारे में बहुत कम पूछा जाएगा, बट कुछ जो पॉइंट है वो हमने प्रीलिम्स के लिए भी एक्सट्रैक्ट किए हैं, बट मेजरली ये इंटरव्यू के लिए और मेंस के लिए। देखिए सबसे पहले what is Sharia law, what does it mean for women in Afghanistan. Sharia law impose होता है तो वहाँ की महिलाओं में क्या इम्पैक्ट होगा और प्रैक्टिकली शरिया लॉ होता क्या है। Sharia is Islam legal system. इस्लाम का जो लीगल सिस्टम है उसे शरिया बोलते हैं और ये कुरान से, इस्लाम की होली बुक से डिराइव किया गया है। And the Sunnah Hadith, the deeds and saying of Prophet Muhammad, जो प्रॉफिट मोहम्मद कहा करते थे, जैसे है ना जीसस क्राइस्ट हैं क्रिश्चियनिटी के, वैसे ही जैसे बुद्धिज्म के लिए गौतम बुद्ध हैं, तो वैसे ही इस्लाम धर्म के लिए कौन है, प्रॉफिट मोहम्मद। उन्होंने जो बोला होगा, जो कहा होगा, वही इम्पोज होगा अब इस्लाम के लीगल सिस्टम के बेसिस पे शरिया। Where an answer cannot be derived directly from these, religious scholars may give ruling as guidance on a particular topic or question. जो रिलीजियस स्कॉलर्स होते हैं, जैसे हमारे यहाँ होते हैं ऋषि मुनि, वैसे यहाँ पर रिलीजियस स्कॉलर्स जो गाइडेंस देंगे किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन के बेसिस पे, वही इम्पोज किया जाएगा। ठीक है, अब ये तो थोड़ा डिप्लोमेटिक आंसर हो गया, थोड़ा सा डिफाइन करके बताया, पर प्रैक्टिकली क्या इम्प्लीमेंट होगा, कैसे इम्प्लीमेंट होगा, उसको भी डिस्कस करेंगे।
शरिया का मतलब होता है the clear well trodden path to water. इसका मतलब डायरेक्टली प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, the clear well trodden path to water. Sharia law act as a code for living that all Muslim should adhere to, including prayers, fasting and donation to the poor. Sharia law में यह भी लिखा गया है कि प्रेयर करनी चाहिए, व्रत रखना चाहिए, डोनेशन टू पुअर, जो गरीबों हैं उनको खाना देना चाहिए। It aims to help Muslim understand how they should lead every aspect of their life according to God wishes. जैसा भगवान कहते हैं, भगवान जो चाहते हैं, गॉड जो चाहते हैं, उसके बेसिस पे वहाँ की सिटीजन्स को करना चाहिए। But Sharia can inform every aspect of daily life for a Muslim. Muslim की डेली लाइफ क्या होनी चाहिए वो शरिया में लिखी गई है पूरी। जैसे एग्जाम्पल है, Muslim wondering what to do if the if their colleagues invite them to pub after work may turn to Sharia scholar for advice to ensure they act within the legal framework of their religion. अगर एक मुस्लिम फ्रेंड किसी को बुला रहा है, अफगानिस्तान की बात कर रहा हूँ जहाँ पर स्ट्रिक्टली शरिया लॉ को इम्पोज किया, और वो बोलता है कि चलो क्लब चलते हैं, पब चलते हैं, बट एक्चुअल में वो पब और क्लब जाएंगे वो भी किसके बेसिस पे, जो रिलीजन का फ्रेमवर्क होगा, जो स्कॉलर्स ने बोला है कि पब में, हाँ पब में जा रहे हो एंजॉय करो, आप अल्कोहल का कंजम्पशन नहीं करेंगे, अल्कोहल हराम होती है, तो पर्टिकुलर इस तरह से कुछ गाइडेंस होती है। आपको इतना ज़्यादा तो डिटेल में नहीं जानना, बट शरिया लॉ प्रैक्टिकली क्या होता है वो मैंने एग्जांपल के बेसिस पर भी समझा दिया कि अगर आप पब में एंजॉय करने भी जा रहे हो, अफगानिस्तान में अगर जाओगे तो क्या क्या फॉलो करना पड़ेगा, वो भी शरिया लॉ के अकॉर्डिंग फॉलो करना पड़ेगा, राइट। आपको कैसे फाइनेंस करना है, बिजनेस, इवन बिजनेस कैसे चलाना है वो भी शरिया लॉ के। सोचो हर एक एस्पेक्ट, चाहे आप पैसा कमा रहे हो, चाहे मस्ती करने जा रहे हो, क्लब जा रहे हो, पब जा रहे हो, वो सब शरिया लॉ के। ऐसा नहीं कि सिर्फ धर्म के बेसिस पे जो आप प्रेयर कर रहे हो वो शरिया लॉ इम्पोज होगा। हर सेक्शन में फैमिली कैसे चलनी चाहिए, फैमिली के लॉ कैसे होंगे, फाइनेंस कैसा होगा, बिजनेस कैसा होगा, वो भी धर्म के अकॉर्डिंग होगा। सोचो तो पर्टिकुलर जब भी कोई चीज़ रिलीजियस के बेसिस पर होती है, एस्पेक्ट के बेसिस पर होती है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। तो सबसे ज़्यादा negative factor. What are the sum of tough punishment? Tough punishment क्या होते हैं? Sharia law divides offensive into two general categories, hard offences which are serious crimes with set penalties और ताजीर with the punishment is left to the discretion of the जज। एक होता है हार्ड ऑफेंसेज जो सीरियस क्राइम होते हैं, उसमें पेनाल्टी पनिशमेंट बहुत हायर देती है। एक होती है ताजीर, ये ऐसे क्राइम्स होते हैं जो पनिशमेंट जजेस के ऊपर छोड़ दिया जाता है कि वो क्या करेंगे, ठीक है। हार्ड ऑफेंसेज इंक्लूड थेफ्ट, अगर इवन देखो इतना सीरियस क्राइम में चोरी भी इन्होंने इंक्लूड की है, which can be punishable by amputating the offender hand, adultery for which harsh punishment can also be imposed. सोचो इतना बड़ा सिर्फ चोरी के लिए बहुत बड़ी पनिशमेंट इनको दी जाती है। कैसे रूलिंग कैसे की जाती है, लाइक एनी लीगल सिस्टम जैसे भारत में भी है। Sharia is complex and its practice entirely reliant on the quality and training of expert. Islamic jurist issue guidance and ruling guidance that is considered a formal legal ruling is called a fatwa. अगर किसी के लिए लीगल रूलिंग निकालनी है तो बोलते हैं फतवा जारी किया है, बोलते हैं ना। सॉरी फॉर द पॉज, बीच में आ गई थी चाय का ऑर्डर, तो चाय पी रहे हैं अभी। और साथ साथ में आप शरिया लॉ को भी इंजॉय करो। शरिया लॉ आपने आई थिंक पूरा मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। फतवा क्या होता है, जो लीगल रूलिंग होगी किसी एक पर्टिकुलर पर्सन के लिए, तो हम बोलेंगे उसके लिए फतवा जाहिर किया गया है, ठीक है। यानी कि जो काउंसिल है अभी तालिबान जो पूरा गवर्न करेगी, तो अगर किसी पर्सन ने कोई सीरियस क्राइम किया है तो उसके लिए लीगल रूलिंग की तरह फतवा भी जारी कर दिया जाएगा, राइट। जो गाइडेंस उसको फॉलो करनी पड़ेगी। तो आई थिंक शरिया लॉ आप इम्पोज कर चुके हैं। और इवन देखिए सिर्फ चोरी के लिए सीरियस क्राइम है तो सोचो विमेंस के लिए पहले 1996 से ऑलमोस्ट 20 साल जो किए गए तालिबान ने, वहाँ पर अभी हम कल भी डिस्कस करेंगे महिलाओं को स्कूल नहीं जाने दिया जाता था, और शरिया लॉ के अकॉर्डिंग ये कुछ प्रोविज़न भी उसमें लिखे गए हैं, right. Next news, condition favourable for monsoon revival. Indian meteorological department ने बोला कि atmospheric condition are favourable for the revival of monsoon. और देखिए मानसून कहते ही ये हैं, साउथ वेस्ट से जाता है, नॉर्थ ईस्ट से वापस आता है, तभी तो इसको रिवर्सिबल क्लाइमेट बोलते हैं मानसून को, राइट। रिवाइवल होगा और ऐसा बोला आईएमडी ने। पूरी न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ ये प्रीलिम्स में आएगा। आईएमडी क्या होता है? आईएमडी यानी कि इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट पूरे ऑल ओवर इंडिया में मेट्रोलॉजी, सिस्मोलॉजी, उससे रिलेटेड सब्जेक्ट के बारे में जानकारी देता है। 1875 में बना था। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर आता है। हेडक्वार्टर है New Delhi. Heat wave, cold wave, heavy rains के बारे में ये पूरी देश को जानकारी देता है। नाउ यहाँ पर एक और टैब भी खुला है, राइट, यहाँ पर स्पॉटिफाई का, तो ये सॉन्ग है विरह। अगर किसी को क्लासिकल सॉन्ग बहुत ज़्यादा पसंद है तो बैंडिट बंदिश का ये सॉन्ग सुनना विरह, ठीक है। बाकी तो क्या है, विरह सुन के खुश हो जाना। तो बात करते हैं, चलिए बात से भटकेंगे नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Still studying OBC quota sub categorisation report. UP के मिनिस्टर कहते हैं कि अभी भी हम ओबीसी को कैसे सब कैटेगराइज करेंगे उसके बारे में डिस्कस किया जाएगा। ओबीसी देखिए, एससी, एसटी, ओबीसी इन सबको रिजर्वेशन मिलता है जॉब में, एजुकेशन में, बट ओबीसी में जो सोशली बैकवर्ड है, इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, तो देखिए ओबीसी का मिलता है, बट उसकी भी सब कैटेगराइज हैं जो बहुत ज़्यादा रिमोट एरियाज़ में रहती हैं, जिनको एक्चुअल में वेलफेयर बेनिफिट नहीं मिल पाते। तो इसलिए सरकार ये चाहती है कि ओबीसी के अंदर भी सब कैटेगराइजेशन हो, ओबीसी के अंदर भी सब कैटेगराइजेशन हो और इन सबको क्या मिले, बेनिफिट मिले।
तो ओबीसी सब कैटेगराइजेशन में कौन कौन से कमीशन आए, UPSC प्रीलिम्स में डायरेक्टली पूछा जा सकता है और इवन इंटरव्यू में भी। Now extension to OBC sub categorization commission, recent update था UPSC प्रीलिम्स 2020-2021 के लिए। सोशल एम्पावरमेंट में ये आएगा। रिसेंटली यूनियन कैबिनेट ने बोला कि सिक्स मंथ एक्सटेंशन देंगे कमीशन को जो एग्जामिन कर रहा है ओबीसी को कैसे सब कैटेगराइज कर रहे अप टू थर्टी फर्स्ट जनवरी 2021। जस्टिस जो रिटायर्ड हैं जी रोहनी, उनका कमीशन है, अंडर आर्टिकल 340 बनाया गया था, राइट। और इसमें इनको टास्क दिया गया कि कैसे ओबीसी की दूसरी जो उसके नीचे है, होता ना कास्ट के नीचे सब कास्ट होती हैं, हो गया ना सिंपल सी बात। जैसे एक ब्राह्मण कास्ट है, ब्राह्मण कास्ट के अंदर बहुत सारी सब कास्ट होती हैं, उसमें भी ब्राह्मण में लोअर कास्ट भी होती है, कोई अपर कास्ट भी होती है। जैसे ठाकुर है, ठाकुर एक कास्ट है तो उसके नीचे भी बहुत ज़्यादा कास्ट होती हैं, सब कास्ट होती हैं। सिमिलर सिचुएशन है ओबीसी की। ओबीसी के अंदर भी बहुत सारी सब कास्ट हैं, सब कैटेगराइजेशन उसकी हैं, राइट। तो 2015 में national commission for backward class ने रिकमेंड किया था कि OBC should be sub categorize into extremely backward classes, more backward classes and backward classes. तो 2015 में एनसीबीसी ने क्या बोला कि ओबीसी को हमने एक तो एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस के अंदर कास्ट रखनी चाहिए, एक मोर बैकवर्ड क्लासेस, एक बैकवर्ड क्लासेस के अंदर, राइट, कि किस तरह से और ज़्यादा उनको वेलबींग की, वेलफेयर की ज़रूरत है। जैसे अभी जी रोहनी का कमीशन बना है तो किसको पावर दी गई है कि आप कमीशन बना सकते हैं? संविधान में आर्टिकल 340 डायरेक्टली प्रीलिम्स में पूछा जाएगा ओबीसी से रिलेटेड कौन सा आर्टिकल है, तो आर्टिकल 340 जो है संविधान में डायरेक्टली ओबीसी से रिलेटेड लिखा गया है। यहाँ पर राष्ट्रपति जी क्या कर सकते हैं, एक कमीशन अपॉइंट करेंगे जिसमें कुछ ऐसे पर्सन होंगे जो इन्वेस्टिगेट करेंगे कि कौन सी सोसाइटी का वो सेक्शन जो सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड है, राइट। तो कुछ ओबीसी के कुछ प्रीलिम्स के पॉइंट भी कर लेते हैं, मेंस का फैक्ट भी करते हैं। सबसे पहला जो कमीशन था जो पहले आइडेंटिफाई करेगा बैकवर्ड क्लासेस को, वो था कालेकर कमीशन जो 1953 में सेटअप किया गया था। देन मंडल कमीशन 1980 में उसकी रिपोर्ट आई और 52% है पॉपुलेशन के, जिसमें बारह सौ सत्तावन कम्युनिटीज़ थी और इन्होंने ये बोला कि रिजर्वेशन मिलना चाहिए। फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने 27% सीट रिजर्व करी ओबीसी में आर्टिकल 16 क्लॉज 4 के अंदर, ओके। और 2008 में सुप्रीम कोर्ट ने इवन डायरेक्ट किया सेंट्रल गवर्नमेंट को कि आप क्रीमी लेयर को एक्सक्लूड करो। अब ये क्या है, बहुत सिंपल है। देखिए ओबीसी के कुछ ऐसे मेंबर भी तो होंगे जो डीएम हैं, एसडीएम हैं, एसपी हैं, डीएसपी हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, जिनकी एनुअल सैलरी 8 लाख से ज़्यादा है, तो उनको तो वेलफेयर की ज़रूरत है नहीं, सिंपल सी बात है, तो उन्हीं को क्रीमी लेयर कहते हैं। क्रीमी लेयर में वो आएंगे जिनकी एनुअल सैलरी 8 लाख से ज़्यादा है, ठीक है, जिसमें डॉक्टर, इंजीनियर, डीएम, एसडीएम, वो ओबीसी में तो आते हैं बट 8 लाख से ज़्यादा भी इनकम है, तो उनको सिंपल सी बात है उनको कोटा रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। तो 2008 में कहा गया सेंट्रल गवर्नमेंट को कि क्रीमी लेयर को आप हटा दोगे, क्रीमी लेयर को ऐसा स्कीम है या रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। सिंपल सी बात है, क्यों मिलना चाहिए, ऑलरेडी वो डॉक्टर इंजीनियर हैं, राइट। और 102nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2018 में पास हुआ, जो एनसीबीसी, जो सिर्फ एक provided constitutional status to the NCBC which was previously एक स्टेचुरी बॉडी थी, उसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दिया गया 102nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए। नाउ अब बात करते हैं कुछ एडिटोरियल्स की। तालिबान गवर्नमेंट ने पूरा टेरिटरी को कंट्रोल किया है, तो कहीं ना कहीं ग्लोबल बैकलैश अगर वो इम्पोज करें, ग्लोबल प्रेशर आए, तो तालिबान में मे बी डेमोक्रेसी स्टेब्लिश हो सकती है, जो कल भी हमने डिस्कस किया था आंसर राइटिंग में। जिसने कल की आंसर राइटिंग नहीं देखी है वो देखें, और किस तरह से अलग सार्क का ग्रुप है, एचसीओ का ग्रुप है, वो प्रेशर क्रिएट करके तालिबान में डेमोक्रेसी स्टेब्लिश कर सकता है। आप सबको पता है जहाँ पर भी डेमोक्रेसी नहीं होती जनरली, वहाँ पर जो लोगों के राइट्स हैं, फ्रीडम ऑफ लिबर्टी है, बेसिक फंडामेंटल राइट, वो वॉयलेट होते ही रहते हैं। तो तालिबान सरकार अभी कंट्रोल कर रही है पूरी टेरिटरी को। यूएस के प्रेसिडेंट जो बिडेन, यूके के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन ने बोला है कि हम वर्चुअल जी सेवन के जो लीडर्स हैं, जी सेवन वो ऐसा ग्रुप है जो डेवलप्ड कंट्री का ग्रुप है, जिसमें जापान है, यूके है, यूएसए है, ये आते हैं। तो सभी कंट्री के नाम आपने कमेंट बॉक्स में लिखने हैं जो जी सेवन कंट्रीज़ में आते हैं। जो मोस्ट डेवलप्ड नेशन है, जिनकी जीडीपी बहुत ज़्यादा है, वो जी सेवन कंट्री के अंदर आते हैं। और अभी इन्होंने बोला है कि हम वर्चुअल मीटिंग रखने वाले हैं। तो मैं कहूँगा एक ये पॉजिटिव यार स्टेटमेंट लिया गया है जी सेवन कंट्री के मेंबर के द्वारा। और उन्होंने बोला है कि किस तरह से हम अब एक 2021 की फॉरेन मिनिस्टर की होगी G seven noted that a sustainable inclusive political settlement यहाँ पर करा जाएगा। Similar G G seven enduring aspiration for meaningful participation, inclusion of voices of women, young people, इन सब से उनका व्यू पॉइंट लिया जाएगा। एट द एंड कैसे वीमेन पब्लिक लाइफ में ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है, मीडिया पर्सन है, इनको टारगेट करेंगे, ये भी यहाँ पर ये सोच रहे हैं। तो मैं यहाँ पर यही कहूँगा कि सभी देशों को मिलकर आगे आना चाहिए। ग्लोबल प्रेशर अगर क्रिएट हुआ तालिबान में तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर डेमोक्रेसी अच्छी से इस्टेब्लिश की जा सकती है। नाउ एक्सपोर्ट की बात की जा रही है सेकंड, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एक स्कीम याद रखो, the remission of duties and taxes on exported product. मतलब जो प्रोडक्ट एक्सपोर्ट किए जाते हैं, राइट, अब उस पर क्या होगा, जो एक्सपोर्ट करते हैं, देखिए एक्सपोर्ट करेंगे तो हमारे भारत की जीडीपी बढ़ेगी, सिंपल सी बात है। तो सरकार एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए एक स्कीम लाई है जिसको R O D T E P scheme कहते हैं, जो कि 1 जनवरी से इफेक्टिव रहेगी और डब्ल्यू टी ओ की गाइडेंस के अंदर।
करीबन करीबन साढ़े आठ हज़ार टैरिफ लाइन्स हैं। रफली 65% इंडिया का एक्सपोर्ट यहाँ पर से देखने को मिलता है। Range from 0.5% to 4.3% of the freight on board value of outbound consignment. Steel, pharmaceutical इसको, आर ओ डी ई पी से एक्सक्लूड किया गया। यानी कि क्या होगा, अगर आप 100 रुपये का अगर एक्सपोर्ट करते हैं तो आपको सरकार 4 रुपये वापस कर देगी, 5 रुपये रिबेट करेगी, 6 रुपये रिबेट करेगी, तो आपको फ़ायदा मिलेगा। तो इससे आप क्या होगे, थोड़ा सा और ज़्यादा इनकरेज होगे कि हाँ मुझे और ज़्यादा प्रोडक्ट बनाने चाहिए, right. There can be no doubt that Prime Minister Narendra Modi call to scale up export 400 billion तक एक्सपोर्ट करने की बात की गई है इस साल, to help expert the dis-, disentangling of inter ministerial red tape over the R O D E P scheme. Export करने के लिए देखिए, कोई चीज़, कोई मैं एक्सपोर्ट कर रहा हूँ सपोज कोई चीज़, तो मुझे बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन करने पड़ेंगे, है ना, कि ये फाइल बनाओ, इस मिनिस्टर से साइन कराओ, ये कराओ, इस ऑफिस में जाओ, ये करो। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कहा है कि आपको पैसा तो मिलेगा ही मिलेगा, कुछ सब्सिडी तो मिलेगी एक्सपोर्ट करने में, इवन डॉक्यूमेंटेशन भी जो आप इतनी ज़्यादा कर रहे हैं वो भी कम हो जाएगी, राइट। ताकि, क्योंकि 400 बिलियन का एक्सपोर्ट अभी हमने इस साल तक टारगेट किया है, तो ये भी स्कीम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, राइट। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर बात आती है, अगर डेटा नहीं है तो कुछ भी नहीं है। मतलब वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कहती है 40 मिलियन माइग्रेंट जॉब्स, अ, भारत में भी अप्रैल 2020 तक लॉस्ट हुई, और गवर्नमेंट से पूछा गया तो गवर्नमेंट ने बोला अपने पास कोई डेटा नहीं है, राइट। तो गवर्नमेंट ने पार्लियामेंट में भी इवन ये कहा कि जो मैनुअल स्क्वेंजिंग होती है, मतलब जो, आ, जो सीवेज हैं, जो पोर्ट हॉल्स हैं, उसको लोग हाथों से साफ कर रहे हैं और बहुत सारे लोगों की डेथ हो जाती है, उसी को मैनुअल स्क्वेंजिंग भी कहते हैं। और इस पर ऑलरेडी हम आंसर राइटिंग कर चुके हैं, तो इस पर सरकार के पास कोई डेटा ही नहीं है। तो ये ज़रूरी है किसी भी सरकार के पास डेटा होना। तो इससे जैसे इकोनॉमिक लॉस होता है इंटरनेट शटडाउन की वजह से, सरकार ने कहा अभी सबसे ज़्यादा इंडिया में भी शटडाउन हुआ, सबसे ज़्यादा टॉप 5 की अगर हम लिस्ट बनाएं इंटरनेट शटडाउन की, इवन डेमोक्रेसी होते हुए भी इंटरनेट शटडाउन हुआ Jammu and Kashmir, north east, Delhi, इन सब पार्ट में। सरकार ने कहा कि हमने तो शटडाउन किया ही नहीं, उस पर भी सरकार के पास कोई डेटा नहीं था। तो सोचो इस पर्टिकुलर आर्टिकल से डेटा वाला क्वेश्चन कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। मे बी आज का जो UPSC मेंस क्वेश्चन मैं डेटा के बेसिस पर ही दूँ कि डेटा कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये लिख सकते हो information is the power and lack of information is the absence of power. Information he power है, राइट। तो यहाँ पर पूरे आर्टिकल में यही लिखा गया है कि डेटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आर्टिकल है, ज़्यादा से ज़्यादा जो पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना है अब अपना न्यूक्लियर आर्सेनल बढ़ा रही है, और किसके वजह से बढ़ा रही है? सिंपल सी बात है, यूनाइटेड स्टेट। चाइना सोच रहा है कि यूएस के पास ज़्यादा वॉरहेड, न्यूक्लियर वॉरहेड है, तो हम भी न्यूक्लियर वॉरहेड ज़्यादा बढ़ाएं, ठीक है। अड़तीस सौ को चार हज़ार वॉरहेड है यूएसए के पास, और चाइना भी अभी न्यूक्लियर मिसाइल, अ, जो सीलोज बना रही है जियांगजेंग रीजन में, राइट।
और उसके चलते हुए चाइनीज़ न्यूक्लियर फोर्सेस बढ़ रही हैं, ढाई सौ से साढ़े तीन सौ हैं न्यूक्लियर वॉरहेड, ऐसा सिपरी ने कहा है। सिपरी याद रखना, सिपरी क्या है, कोई भी बोले सिपरी क्या है तो आप कहोगे देश विदेश में जिसके पास भी न्यूक्लियर चीज़ें हैं, वेपन, कोई भी वेपन है, तो उन सबको पूरा मॉनिटर करती है सिपरी। सिपरी बताती है कि किस देश के पास कितना न्यूक्लियर हेड है, तो इसको देख लेते आगे। सिपरी को पढ़ने से पहले कुछ चाइना का न्यूक्लियर वही tipped ballistic missile forces whether land based और sea based have certainly improved in quantity और क्वालिटी। तो ओवरऑल पूरे आर्टिकल में यही बताया गया है कि चाइना अब धीरे धीरे अपने न्यूक्लियर स्टैक में काम कर रहा है, चाहे सी बेस्ड लैंड बेस्ड जो क्वालिटीज़ हैं, क्वांटिटी हैं न्यूक्लियर वॉरहेड की, वो बड़ी हैं, राइट। तो पूरे आर्टिकल में यही है। इवन पीआरसी ने रिफ्यूज़ किया कि हम कोई नेगोशिएशन नहीं करेंगे अमेरिका और रशिया के साथ, किसके लिए, वॉरहेड के लिए। कि देखिए चाइना सिंपल सी बात कहती है कि यार यूएस के पास अड़तीस सौ चार हज़ार वॉरहेड है, रशिया के पास भी चार हज़ार है, तो हम पीछे क्यों रहें, तो वो भी बनाने में लगी हुई है। बात बात यहाँ पर मेन आती है सिपरी की, सिपरी डिस्कस कर लेते हैं। अबाउट सिपरी, सिपरी एक इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है जो लगी हुई है आर्मामेंट्स, आर्म्स कंट्रोल डिसआर्मामेंट में 1966 में बनी थी। सिपरी डेटा प्रोवाइड करती है open policy maker, research, media और इंटरेस्ट पब्लिक के बेसिस पे। ये स्टॉकहोम पे बेस है। स्टॉकहोम कहाँ की कंट्री ये आपको बताना है। इसका मेन विज़न वही है यार, डिसआर्मामेंट करना है, मतलब जो आर्म्स वेपन इतने यूज़ होते हैं ये। बाकी कॉन्फ्लिक्ट पीस रिकमेंडेशन देती है। सिपरी प्रीलिम्स फैक्ट क्या है, सिपरी ईयरबुक 2020 रिप्रेजेंट करती है ओरिजिनल डेटा। यहाँ पर पूरा देश मिलिट्री एक्सपेंडिचर बहुत तेज़ी से बढ़ा रहा है, arm control, peace, internal security SIPRI काम करती है। तो सिपरी मैंने बोला क्या है, ओवरऑल एक लाइन में इसको समझाऊं तो ऑल ओवर वर्ल्ड में किसके पास कितना वेपन है, कितना न्यूक्लियर वॉरहेड है वो बताती है। इवन इसको कैसे कम करना चाहिए उसके लिए भी रिकमेंडेशन देती है। ओपेड पेज के आर्टिकल वही स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं, हमारे काम के नहीं हैं। ब्रिटेन वर्ल्ड वॉर में अफगानिस्तान यूएस छोड़ के चले गया था, वही चीज़ें यहाँ पर एक्सप्लेन की गई हैं। नाउ नेक्स्ट है collegium recommend eight जजेस for supreme court. Karnataka high court जज BV Nagarathna has a chance to become first women chief justice of India. तो पहली women chief justice of India में भी बी बी वी नागरत्ना बन सकती हैं, कर्नाटका हाई कोर्ट की जज हैं। तो सुप्रीम कॉलेजियम ने रिकमेंड किया आठ जजेस का नाम। अब कॉलेजियम होता क्या है उसको डिस्कस कर लेते हैं। ऑलरेडी आप सबको पता है, चाहे हाई कोर्ट है सुप्रीम कोर्ट है, यहाँ पर जजेस की वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, वैकेंट सीट है, तो ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी देखिए कॉलेजियम सिस्टम तो रिकमेंडेशन दे देता है, पर सेंट्रल गवर्नमेंट डिले कर रहा है अभी, ठीक है। तो कॉलेजियम होता क्या है, what is the collegium system. Collegium system एक ऐसा सिस्टम है पूरे भारत में अगर जजेस को अपॉइंट करना हो, उनको ट्रांसफ़र करना हो, लॉयर से जज बनाना हो, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट भेजना हो, तो ये एक पांच ग्रुप का मेंबर है। यानी कि पांच ग्रुप कौन? एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं और चार सीनियर मोस्ट जजेज हैं। पांचों का एक ग्रुप जो है सुप्रीम कोर्ट में सजेस्ट करेगा नाम, राइट। एक और चीज़ याद रखना, सबसे पहले ये किसको सजेस्ट करेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि अपॉइंटमेंट तो प्रेसिडेंट ही करेंगे। तो अगर कॉलेजियम सिस्टम एक बार रिकमेंडेशन देते हैं कि हाँ इनको आप अपॉइंट करो, तो मे बी सेंट्रल गवर्नमेंट ना माने, बट अगर कॉलेजियम सिस्टम दोबारा रिकमेंडेशन देगी, if the collegium send the names of जजेस lawyers to the government for second time, तो सेंट्रल गवर्नमेंट में ये बाइंडिंग होगा, बट सेकंड टाइम में, ठीक है, पहली बार नहीं। पर इसमें भी एक लूप होल हो, कब तक करेंगे ये सेंट्रल गवर्नमेंट बताएगा नहीं। सेंट्रल गवर्नमेंट करे, कहेगा कि मैं करूँगा करूँगा, बट ऐसा कुछ नहीं है कि दस दिन के अंदर बाइंडिंग होगा या पंद्रह दिन के, तो ये लूप होल भी छुपा है। तो कॉलेजियम सिस्टम काम कैसे करता है आप सबको पता है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया चार सीनियर मोस्ट जजेस नाम देंगे, रिकमेंडेशन देंगे सेंट्रल गवर्नमेंट को, उसके भी आप में सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी। तो कॉलेजियम सिस्टम को याद रखना। नेक्स्ट है एनएचआरसी ने बोला है कि जो क्रिमिनल जस्टिस रिफॉर्म्स है उसमें डिले क्यों हो रही है, तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन हमेशा ये करते रहता है। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन किसी की कस्टडी में डेथ हो जाना, बहुत ज़्यादा टॉर्चर करना, ये सब कौन देखता है? ये ह्यूमन राइट का वॉयलेशन है, तो एनएचआरसी उसको देखता है। एनएचआरसी यानी कि national human right commission, general studies paper two, statutory bodies prelims के पेपर में पूछा जा सकता है। ये एक स्टैच्यूटरी बॉडी है। स्टैच्यूटरी बॉडी का मतलब होता है पार्लियामेंट में जो कानून पास हुआ, लोकसभा राज्यसभा प्रेसिडेंट के पास साइन हुआ तो बिल लॉ बन जाता है, तो इसी को स्टैच्यूटरी बॉडी कहते हैं। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानबे को एक एक्ट के बेसिस पर बना था और इसी के अंदर स्टेट में ह्यूमन राइट एक्ट भी बनता है। ये एक मल्टी मेंबर बॉडी है जिसमें पांच मेंबर होंगे, एक चेयरपर्सन होगा। Chairperson retired chief justice of India भी हो सकते हैं या सुप्रीम कोर्ट के जज भी हो सकते हैं। तो इनको अपॉइंट करते हैं छः मेंबर की एक कमेटी, प्राइम मिनिस्टर उनके हेड होंगे, speaker of Lok Sabha, deputy chairman, leader of opposition. इनका टर्म होगा तीन साल का। याद रखना, अगर आप पॉलिटी लक्ष्मीकांत पुरानी एडिशन पढ़ रहे हैं तो ये नया एडिशन है, ठीक है, जो मैं ऐड कर रहा हूँ। ये देखो नाइनटीन नाइन्टी थ्री का एक्ट नहीं, हमको दो हज़ार उन्नीस का एक्ट देखना है जिसमें तीन साल है, जो पहले पाँच साल था, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। और क्या है इसमें, क्या चेंज हुआ? टर्म तीन साल है, रीअपॉइंटमेंट जो पाँच साल का रीअपॉइंटमेंट था उसको रिमूव कर दिया गया है, ये प्रोविज़न, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर बोला गया है human right organisation says Afghan national seeking shelter India should be granted the status of refugee. जितने भी ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन है ऑल ओवर पूरे विश्व में जहाँ पर मानवाधिकार के लिए लड़ते हैं, ये बोल रहे हैं कि भारत को उनको रेफ्यूजी का स्टेटस देना चाहिए। हालांकि भारत ने जो नेशनल कन्वेंशन है, ग्लोबल कन्वेंशन है रेफ्यूजी वाला, वो सिग्नेटरी नहीं है भारत, भारत ने उसको रेटिफाई नहीं किया है, तो भारत चाहे तो स्टेटस दे सकता है, चाहे नहीं। भारत ने क्यों साइन नहीं किया है जो ग्लोबल कन्वेंशन है रेफ्यूजी के लिए?
यूएन कन्वेंशन है रेफ्यूजी के लिए, क्योंकि यार भारत में ऑलरेडी इतनी आ, आ, जो है गरीबी है, ऑलरेडी इतने लोग हैं, अगर भारत रेफ्यूजी वाला रेटिफाई कर दे तो भारत को लीगली क्या करना पड़ेगा, उनको स्टेटस। अगर कभी भी किसी को लीगली स्टेटस दे दिया जाता है तो याद रखना रेफ्यूजी का, तो भारत को उनको शिक्षा के लिए काम करना पड़ेगा, उनको पैसा देना पड़ेगा, उनको वेलफेयर करना पड़ेगा लीगली तरीके से, सोचो। तो इसलिए भारत ऑलरेडी ऐसा नहीं करता। इंडिया और Vietnam naval exercise joint exercise करने वाली हैं साउथ चाइना में सी में। तो मैं कहूँगा एक बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पर चाइना को डोमिनेट करने के लिए, चाइना को दिखाने के लिए आ, इंडिया और वियतनाम आगे बढ़ रही हैं, राइट। सेंटर, अभी देखिए हम जो ऑयल पाम है, पाम ऑयल है वो इंपोर्ट करते हैं, जो कि यार भारत के लिए सिंपल सी बात अच्छा नहीं है। तो हम यही चाहेंगे कि डोमेस्टिक प्रोडक्शन हम करें, बाहर देश से ना मंगाएं। तो उसके लिए national mission on edible oils लगाया, जिसमें अमाउंट ग्यारह हज़ार करोड़ थी और जो कि प्रोडक्शन बढ़ाएगी। हालांकि उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट पाम ऑयल याद रखना, अब हम खुद का डोमेस्टिक प्रोडक्शन इसमें करने वाले हैं। अफगानिस्तान में आगे क्या होगा, ऑलमोस्ट जब 20 साल तक रहा, यूएस ने फिर विड्रॉ कर दिया, फिर तालिबान का ये रूल हुआ। अब मुल्ला जो उमर हैं, जो तालिबान का फाउंडर था, हालांकि अभी तो वो मारा गया है, but Taliban are yet to form a transition government, their leaders including Amir Khan, पूरा यहाँ पर आ, उनके बारे में दिया गया है। बट इससे पहले जब 1996 से 2001 तक तालिबान ने पूरा किया था तो बेसिक ह्यूमन राइट को सस्पेंड कर दिया गया। Women are not allowed to work and girls were not allowed to go to schools. Women could not venture out of their home. बाहर निकलना मना था। ये सब चीज़ें देखने को मिली थी। तो मे बी टीवी, सिनेमा ये सब बंद था, राइट। और क्या है वर्ल्ड लेवल की न्यूज़ में, China won't recognise Taliban until government formation. जब तक सरकार नहीं बन जाती तालिबान की, चाइना रिकॉग्नाइज नहीं करेगा, ऐसा बोला गया है। अप्रैल और जून की जीडीपी ग्रोथ रेट थोड़ी सी ज़्यादा होगी, ऐसा आईसीआरए ने कहा। आईसीआरए एक रेटिंग एजेंसी है, ये क्या होता है इसको डिस्कस कर लेते हैं। मोडी रेटिंग, जैसे एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी होती है तो credit rated rating agency assessment करती है ऑल ओवर, पूरे किसी इंडिविजुअल को भी कर सकती है जैसे मुकेश अंबानी को, किसी देश को भी कर सकती है जैसे भारत को। सॉरी फॉर द पॉज, बीच में कॉल आ गया था ना। मैं ये बात कर रहा था कि भारत को या किसी मुकेश अंबानी को रेटिंग देनी है, जैसे ओला उबर में होता है सेम वो होता है, ठीक है। यानी कि अब क्या है, सपोज भारत ने, भारत नहीं मैं कहूँगा पाकिस्तान, पाकिस्तान की रेटिंग एजेंसी बहुत कम देते हैं, मोडी है, आईसीआरए, ये सब। पाकिस्तान ने इतना ज़्यादा लोन लिया है वर्ल्ड बैंक से, पाकिस्तान चाइना के लोन में दबी हुई है, आ, पाकिस्तान जापान के लोन में भी दबी हुई है, श्रीलंका दबी हुई है, तो इनकी रेटिंग एजेंसी कम होती है। अब रेटिंग एजेंसी कम होने की वजह से जो इन्वेस्टर है वो पाकिस्तान में जाना पसंद नहीं करेगा। कोई भी अभी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी अफगानिस्तान को पूरा पूरा कम, मतलब रेटिंग पूरी जीरो दी है, तो इसका मतलब क्या है, कोई इन्वेस्टर अगर अफगानिस्तान जाना भी चाहेगा वो भी नहीं जाएगा, क्योंकि उसको बिजनेस बढ़ाना है। तो ऑलरेडी ये अब रेटिंग एजेंसी यही होती है इसके वजह से कि यहाँ पर डेमोक्रेसी है या नहीं, इन सब का काम करती है। तो पूरे विश्व में तीन बड़ी रेटिंग एजेंसी है, फिच, मूडी और स्टैंडर्ड एंड पुअर। आपको कि आईसीआरए कहाँ की है? वो भारत की है, ठीक है। भारत की छः क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है जो सेबी के अंदर काम करती है, CRISIL, ICRA, CARE, SCMRA, Fitch India और ब्रिक वर्क रेटिंग। तो आज का पूरा एनालिसिस हमने देख लिया है और ना कुछ आपके कमेंट देख लेते हैं। सर एससी विदाउट डिबेट के बिल को डिसॉल्व भी करवा सकती है क्या? नहीं यार, ऐसा कुछ नहीं है। अगर वो बिल ना, ऐसा नहीं है कि डिबेट नहीं किया, अगर वो बिल संविधान के अकॉर्डिंग नहीं है, लॉ के अगेंस्ट होगा तो तब डिसॉल्व कर सकती है, तब उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार देती है। Sir please avoid ads during analysis, it is distracting. Okay, मैं इसको कम करना कम करूंगा, right. Sir foreign input is allowed in cooperative bank in India और not? When I was read Wikipedia then I face little. देखिए विकीपीडिया सोर्स बहुत कम करें तो आपको yes foreign investment cooperative bank में जनरली नहीं होती हैं, ठीक है। बट आपको क्या करना है, कोई भी अगर टॉपिक सर्च कर रहे हो तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है या कोई भी है उसके पीछे UPSC लगाओ और इनिशियल के तीन लिंक सर्च करो। विकीपीडिया में यार मैं भी एडिट कर सकता हूँ, कोई भी कर सकता है। Hello sir, sir I have done my twelfth this year, so please suggest how can start the prep for UPSC. Manoj, mister Manoj, आप मैसेज कर दीजिए व्हाट्सएप में, हम आपको गाइड करेंगे। Sir for S T category what is the number of attempt limit और अनलिमिटेड फॉर UPSC CSE? यार अनलिमिटेड तो नहीं होता पर उस पर होता है, इसमें अनलिमिटेड नहीं होते हैं, आई थिंक एट अटैम्प्ट होते हैं। देखिए जनरल के लिए तो छः होते हैं, एससी के लिए आठ होते हैं या दस होते हैं, एक बार चेक कर लेना, ठीक है, मैं अभी रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ। Afghanistan is a landlocked nation, yes. Budapest yes. Sir government tribunal को ऑफ क्यों कर रही है? देखिए वही है, जब ज़्यादा काम बढ़ जाता है, बजट देना पड़ता है, तो इस वजह से। सर आप the Hindu newspaper प्रतिदिन यस पर आते हो? यस बिल्कुल। बुदापेस्ट सिटी हंगरी। सर आप प्री और मेंस की टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करवाते हो? यस। प्रीति सरवान भैया, पनदीप राजन आपके बचपन के दोस्त हैं? यस। मिस्टर रोहित लैंडलॉक्ड है? यस। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.